परामर्श दिया जाएगा।
नमस्कार, आप सभी का स्वागत DD News पर। मैं हूँ मुकुल शर्मा। इस वक्त की कौन सी हैं अहम खबरें बताएँगे आपको, लेकिन सबसे पहले नजर डालते हैं हेडलाइंस पर। ब्रिटेन में 14 साल बाद लेबर पार्टी की वापसी, कीर स्टार्मर होंगे नए प्रधानमंत्री। ऋषि सुनक ने ली हार की जिम्मेदारी, कहा नतीजों से सीखने की जरूरत। हाथरस सत्संग हादसे के मुख्य आरोपी की तलाश जारी, आज SIT सौंप सकती है अपनी रिपोर्ट। हाथरस और अलीगढ़ में पीड़ितों से मिले नेता विपक्ष राहुल गांधी। जस्टिस विद्युत रंजन सारंगी बने झारखंड हाईकोर्ट के चीफ जस्टिस, राज्यपाल सीपी राधाकृष्णन ने दिलाई शपथ। मनी लॉन्ड्रिंग के आरोप में अरविंद केजरीवाल की जमानत अर्जी पर होगी हाईकोर्ट में सुनवाई, 12 जुलाई तक न्यायिक हिरासत में है केजरीवाल। अगले चार से पाँच दिन के लिए पश्चिम और पूर्वोत्तर भारत में भारी बारिश का रेड अलर्ट, असम और अरुणाचल प्रदेश में बाढ़ की स्थिति गंभीर। और विंबलडन के दूसरे राउंड में आज रोहन बोपन्ना और मैथ्यू एबडेन की जोड़ी पर नजर, क्योंकि भाबरी और ओलिवेटी की जोड़ी भी खेलेगी दूसरे दौर का मैच। और आइए अब खबरें देखते हैं विस्तार से। सबसे पहले बात करते हैं ब्रिटेन में हुए बदलाव की। जी हां, ब्रिटेन में लेबर पार्टी ने आम चुनाव जीत लिया है। 650 सदस्यों वाली संसद में पार्टी ने बहुमत का आंकड़ा पार कर लिया है और बड़ी जीत की तरफ बढ़ रही है। इस जनादेश का मतलब है कि कीर स्टार्मर ब्रिटेन के अगले प्रधानमंत्री होंगे। मध्य लंदन में अपने समर्थकों को संबोधित करते हुए स्टार्मर ने जनता का आभार जताया। उन्होंने कहा कि ऐसा जनादेश अपने साथ बहुत भारी जिम्मेदारियाँ लेकर आता है। उन्होंने देश को जनसेवा की राजनीति पर वापस ले जाने की बात कही।
We have to return politics to public service. Show that politics can be a force for good. Make no mistake, that is the great test of politics in this era. The fight for trust is the battle that defines our age. It is why we've campaigned so hard on demonstrating we are fit for public service. Service is the precondition for hope. Respect, the bond that can unite a country. Together, the values of this changed Labour Party are the guiding principle for a new government. Country first, party second.
और वहीं दूसरी तरफ चुनाव में कंजर्वेटिव पार्टी को करारी शिकस्त मिली है। ऋषि सुनक ने हार की जिम्मेदारी लेते हुए लेबर पार्टी को जीत की बधाई दी। 2019 में सुनक प्रधानमंत्री बने थे, लेकिन इस बार वो अपनी जीत नहीं दोहरा सके।
The Labour Party has won this general election, and I have called Sir Keir Starmer to congratulate him on his victory. Today, power will change hands in a peaceful and orderly manner, with goodwill on all sides. That is something that should give us all confidence in our country's stability and future. The British people have delivered a sobering verdict tonight. There is much to learn and reflect on, and I take responsibility for the loss. To the many good, hard-working Conservative candidates who lost tonight, despite their tireless efforts, their local records of delivery, and their dedication to their communities, I am sorry.
तो ब्रिटेन में जो बदलाव नजर आ रहा है, इसमें ऋषि सुनक पर कौन से ऐसे मुद्दे हैं जो भारी पड़े हैं, किस वजह से एक जो बड़ा बदलाव है देखने को मिल रहा है, आइए इस पर अब नजर डालते हैं। आपको बताते हैं वो अलग-अलग जो मुद्दे हैं जिनकी वजह से बदलाव देखा जा रहा है। सरकारी स्वास्थ्य सेवा के तहत उपचार के लिए बढ़ती प्रतीक्षा सूची, ये काफ़ी अहम माना जा रहा है। ये मुद्दा इस वजह से अगर देखा जाए जो परिणाम है वो फेवर में नहीं रहे। अप्रैल 2024 में करीब छिहत्तर लाख पहुँच गई थी प्रतीक्षा सूची में शामिल लोगों की संख्या, और कहीं ना कहीं माना यही जा रहा है कि ये ऐसे मुद्दे थे जिनकी वजह से बदलाव देखा जा रहा है। आम ब्रिटिश नागरिकों के लिए सरकारी स्वास्थ्य सेवा बेहद अहम है, लेकिन उसी में प्रतीक्षा सूची की अगर बात की जाए, देखा आपने किस तरीके से एक काफ़ी इंतजार उसमें लोगों को करना पड़ा। ब्रिटिश नागरिकों की घटती आय को लेकर थी नाराज़गी, ये भी एक महत्वपूर्ण पहलू माना जा रहा है। जब बात कर रहे हैं हम कि किस तरीके से कंजर्वेटिव पार्टी को जो हार का सामना करना पड़ा है, आय में वृद्धि के हिसाब से सबसे खराब रहे पिछले पंद्रह वर्ष, ये अपने आप में काफ़ी महत्वपूर्ण है किसी भी देश के लिहाज से बात की जाए या आम जनता के हिसाब से देखा जाए, और ख़ासतौर से आप्रवासियों की समस्या का कोई भी ठोस समाधान इस दौरान नहीं खोजा जा सका, तो ये भी उन्हीं मुद्दों में से एक नज़र आ रहा है। इसके साथ ही अदालतों में अटक कर रह गई सुनक सरकार की रवांडा नीति, जो कि माना जा रहा था कि कारगर सिद्ध हो गई, लेकिन ये नीति भी फिलहाल उतनी कारगर नज़र नहीं आई। रवांडा नीति में अवैध प्रवासियों को रवांडा भेजने का प्रावधान रखा गया था, लेकिन कहीं ना कहीं जिसमें जिस तरह का प्रावधान इसमें रखा गया था वो अलग-अलग अदालतों में अटकी, और वहीं दैनिक ज़रूरतों की बढ़ती लागत से आम लोगों की कठिनाई बढ़ी, और उसी कठिनाई के चलते कहीं ना कहीं जो परिवर्तन है, जो बदलाव है, वो ब्रिटेन में देखने को मिल रहा है। कंजर्वेटिव पार्टी के नेतृत्व में लगातार अस्थिरता ने एक जो छवि है उसको बिगाड़ा और ये ना सिर्फ मुद्दे बल्कि जिस तरीके से अगर देखा जाए एक सरकार की जो छवि है उसमें किस तरह का जो बदलाव है वो देखने को मिलता है। वहीं अगर हम बात करते हैं लेबर पार्टी की, तो लेबर पार्टी की आखिर वो कौन से ऐसे वादे थे चुनाव से पहले, उस पर भी आइए नजर डाल लेते हैं, जिस वजह से जो जनता है उसका रुझान लेबर पार्टी की तरफ हुआ। वो कौन-कौन से ऐसे वादे किए गए थे वो आपको बता दें। दरअसल अवैध प्रवासियों को रोकने के लिए ठोस कदम, इस बात का उन्होंने जिक्र किया था। इसके साथ ही अगर बात की जाए मानव तस्करी से जुड़े तत्वों के साथ आतंकियों जैसा व्यवहार, ये वादा भी किया गया लेबर पार्टी द्वारा। और वहीं ब्रिटेन की खुफिया और पुलिस व्यवस्था का पूरी ताकत से उपयोग, ये वो तमाम वादे हैं जो किए गए लेबर पार्टी द्वारा। चुनाव से पहले सीमा पार पुलिस इकाई में अधिक पुलिस और जांचकर्ताओं की तैनाती की बात की गई थी और इसके साथ साथ छोटी नावों का उपयोग करने वाले आपराधिक तस्कर गिरोह पर नकेल कसने की भी जो बात है वो इस दौरान दोहराई दोहराई गई थी। तो ये तमाम बड़े वादे जो हैं वो लेबर पार्टी ने भी किए और उसी वजह से कंजर्वेटिव पार्टी को हार का सामना करना पड़ा। इस पर और ज़्यादा जानकारी के लिए अब आइए रुख कर लेते हैं, हमारे संवाददाता मलिकी अश्तर हमारे साथ फिलहाल जुड़ चुके हैं। मलिकी, अगर खासतौर से देखा जाए, क्योंकि जब भी बात कही जाती है कि जो सत्ता परिवर्तन है वो एकदम से नहीं होता, और जब हम ब्रिटेन की बात करें तो यहाँ हालांकि जो मुद्दे हैं वो काफ़ी अहम रहे हैं, लेकिन क्या माना जाए कि एकदम से जो बदलाव है, क्योंकि रातों रात कोई भी बदलाव असंभव लगता है, वो भी इतना बड़ा बदलाव ब्रिटेन की जब सत्ता की हम बात कर रहे हैं, क्या जो अहम मुद्दे हैं वो रहे इसके पीछे?
देखिए, मुद्दों की अगर आप बात करें तो कई प्रमुख मुद्दों का आपने अभी जिक्र किया। उनमें जो मैं तीन प्रमुख मुद्दे मानता हूं जिन्होंने कंजर्वेटिव पार्टी की सरकार के ख़िलाफ़ माहौल बनाने में एक अहम भूमिका शायद निभाई हो। एक तो जो वहाँ की राष्ट्रीय स्वास्थ्य आपूर्ति सेवा है, एनएचएस जिसे हम कहते हैं, नेशनल हेल्थ सर्विस जो है वहाँ की, उसके तहत वहाँ के जो आम लोग हैं उनको सरकार की तरफ से इलाज मुहैया कराया जाता है।
जी। हम्म।
चूँकि उस आपूर्ति जो सेवा है उसकी एक वो सीमा है और जो उसके ऊपर निर्भर लोग हैं उनकी संख्या बहुत ज़्यादा है, इस वजह से वहाँ पर जो प्रतीक्षा सूची है वो लगातार बढ़ती जा रही है।
जी।
और आपने जैसे बताया अप्रैल 2024 में वो संख्या छिहत्तर लाख तक चली गई है और अभी भी वो सत्तर लाख के से ऊपर वो संख्या है इस वक्त भी, जिस वक्त हम बात कर रहे हैं आपसे जुलाई महीने में।
हम्म। जी।
तो इस वजह से वहाँ के आम लोगों में इसको लेकर नाराज़गी थी, क्योंकि ये एक बड़ा मुद्दा था जो उनकी आम रोज़मर्रा की ज़िंदगी से टच करता था। दूसरा, जो लोगों की आय में इजाफा न होना, ये भी एक बड़ा मुद्दा रहा और लगातार पंद्रह साल से ये सिलसिला चला।
हम्म।
आर्थिक हालात ऐसे एक के बाद एक बनते रहे कि जिसकी वजह से लोगों की आय में इजाफा नहीं हुआ। और तीसरा मुद्दा अप्रवासियों का मुद्दा था, उनके प्रबंधन का मुद्दा था।
इस बात की उम्मीद की जा रही थी कि कंजर्वेटिव पार्टी इस मुद्दे के समाधान के लिए कुछ करेगी। कंजर्वेटिव पार्टी ने रवांडा नीति बनाई, उसके तहत रवांडा के साथ समझौता किया, लेकिन वो नीति एक तो अदालतों में अटक गई और दूसरे लेबर पार्टी ने उसके ऊपर ये उसकी आलोचना की कि ये सिर्फ समय की बर्बादी है और इससे कोई ठोस नतीजा नहीं निकलेगा।
हम्म।
ये तीनों मुद्दे वो थे जिनका मुझे लगता है कि सबसे ज़्यादा असर रहा होगा। इसके अलावा पार्टी की जो अंदरूनी राजनीति है कंजर्वेटिव पार्टी की, और उसके नेतृत्व में जो लगातार उथल पुथल हुई, बदलाव होता रहा, उससे भी पार्टी की कोई अच्छी छवि नहीं गई और उस अस्थिरता ने भी नुकसान पहुंचाया होगा।
जी। बिल्कुल मालिक, और खासतौर से अगर देखा जाए तो ये जो मुद्दे हैं आर्थिक तौर पर काफ़ी इनका असर हमें पड़ता हुआ नज़र आता है और एक आम नागरिक के लिए अगर रोज़ाना जो उसकी दिनचर्या का सामान है वो महँगा होता है तो कहीं ना कहीं हर किसी की जेब पर इसका जो असर है वो पड़ता है। लेकिन अब जो लेबर पार्टी को जिम्मेदारी दी गई है, स्टार्मर का खुद से ये भी कहना था कि जो जिम्मेदारी है बहुत बड़ी है, जाहिर तौर पर लोगों की बहुत उम्मीदें हैं, किस तरीके से इसको आप देख रहे हैं?
देखिए, चुनौतियाँ लेबर पार्टी के लिए बहुत ज़्यादा, लेबर पार्टी की जो कीर स्टार्मर की सरकार जो बनने जा रही है उसके लिए बहुत ज़्यादा चुनौतियाँ रहने वाली हैं। अभी हमने एनएचएस की बात की और उसकी प्रतीक्षा सूची में 70 लाख से अधिक लोगों की मौजूदगी की बात की।
हम्म।
जाहिर है कि अगर इस सूची, इस संख्या को नीचे लाना है, कोई ड्रास्टिक चेंज इसमें अगर होना है तो उसके लिए कोई उतना ही ड्रास्टिक कदम ज़रूरी होगा।
जी।
अब वो सरकार कैसे उठाएगी जब आर्थिक हालात देश के उतने अच्छे नहीं हैं, कोविड के बाद रिकवरी की जो ब्रिटेन की स्पीड है वो बहुत अच्छी नहीं रही है, देश में लोगों की जो आर्थिक क्षमता है वो बहुत ज़्यादा मजबूत नहीं हुई है, तो इन सब को देखते हुए और दूसरे अप्रवासियों का जो बढ़ता हुआ दबाव है, जो एक मुद्दा वहाँ पे रहा है, तो ऐसे में कैसे, कैसे ये कीर स्टार्मर की सरकार इन सब मुद्दों को का समाधान करने की कोशिश करेगी, ये देखने वाली बात होगी।
हम्म। जी। हम्म। जी।
वैसे आज उन्होंने अपने संबोधन में कहा कि हम जो देश की राजनीति है उसको जनसेवा की तरफ वापस लाएंगे, तो उनका इशारा उसी तरफ था कि जनसेवा की तरफ लाएंगे, और उन्होंने कहा कि जनसेवा से ही विश्वास पैदा होता है। तो और वो बार बार एक बात कह रहे थे कि ये नई नीतियों वाली ले, लेबर पार्टी है और ये अपना विश्वास इस पर जिस तरह से जनादेश इसको मिला है तो ये अपना अपने काम से एक जनता के बीच विश्वास पैदा करने की कोशिश करेगी और सबके लिए काम करेगी। तो वो कोशिश कर रहे हैं कि जो जितना भारी जनादेश उन्हें मिला है इसका उन्हें एहसास है कि इसके साथ बहुत सारी जिम्मेदारियाँ हैं। खुद उन्होंने कहा कि ऐसा जनादेश अपने साथ बहुत भारी जिम्मेदारियां लाता है। तो आगे का जो सरकार चलाना है जाहिर है आसान नहीं है, लेकिन वो कोशिश करेंगे कि उन्होंने जो जो वादे किए हैं उसके आधार पे आगे बढ़ें और वो डिलीवर करें जिसका उन्होंने अपने मैनिफेस्टो में वादा किया है।
जी बिल्कुल मलिक, क्योंकि अब उम्मीद तो यही की जाएगी स्टार्मर से कि जो वादे उन्होंने किए थे वो पूरा करें। लेकिन जो खासतौर से जब हम बात करते हैं प्रवासियों की, ये मुद्दा लगातार चलता आया है। 2019 से पहले की भी अगर बात की जाए, ना सिर्फ सुनक की सरकार के दौरान बल्कि अभी भी, जैसा अभी आपने भी बताया कि ये जो चुनौती है इसका समाधान शायद एकदम से नहीं निकल सकता। या इससे पहले जो रवांडा नीति की हम बात कर रहे थे उसको लेकर क्या किस तरह का सकारात्मक पहलू लेबर पार्टी की तरफ से देखने को मिलेगा?
देखिए, ये एक बड़ा व्यापक मुद्दा है वहाँ की राजनीति में। एक तो अप्रवासियों की बढ़ती हुई संख्या है और एक वो इमिग्रेंट हैं जो अनडॉक्यूमेंटेड हैं। अब अनडॉक्यूमेंटेड जो इमिग्रेंट्स हैं उनके प्रबंधन के लिए ऋषि सुनक सरकार ने सोचा कि वो रवांडा वाली नीति उनके लिए ज़्यादा ठीक रहेगी और उनको अगर वहाँ भेज दिया जाए तो लोग हतोत्साहित होंगे और छोटी कश्तियों द्वारा या दूसरे माध्यमों से जो अवैध तरीके से ब्रिटेन की सीमा में घुसकर वहाँ छिप कर रहते हैं और बाद में वहाँ की नागरिकता हासिल करने की कोशिश करते हैं, वो दबाव कम होगा और उस समस्या से निजात मिलेगी।
हम्म।
लेकिन रवांडा नीति को बनाते समय और उसमें जिस प्रकार से उसकी जो बारीकियाँ तय की गई, उसमें शायद कुछ चीज़ें ऐसी रहीं जो वो अदालतों में उसको चुनौती मिली और अदालतों में वो नीति जाकर अटक गई। इसके अलावा लेबर पार्टी ने उस नीति की आलोचना तो की, लेकिन ये देखने वाली बात होगी कि वो अनडॉक्यूमेंटेड जो इमिग्रेंट्स हैं उनके प्रबंधन के लिए उसके पास क्या नीति है। हालाँकि वो सीमाओं की सुरक्षा को लेकर और अवैध प्रवासियों को लेकर बहुत स्ट्रांग उसका उसकी नीति है जो उसने अपने मैनिफेस्टो में कही है, अपने चुनावी घोषणा पत्र में कही है।
हम्म।
और उन्होंने कहा है कि जो मानव तस्करी से जुड़े हुए तत्व हैं उनके साथ वही व्यवहार किया जाएगा जो आतंकवादियों के साथ किया जाता है।
जी।
तो जाहिर है वो एक कड़ी कार्रवाई की बात कर रहे हैं, तो उनकी सरकार जब बनेगी तो देखना होगा कि वो इस चुनौती को और इस मामले को कैसे निपटते हैं।
जी बिल्कुल, और इस कड़ी कार्रवाई के लिए मालिक, क्योंकि ये भी कहा गया है लेबर पार्टी द्वारा कि जो पुलिस है या उसके ज़रिए जो खुफिया पुलिस की व्यवस्था है उसको और दुरुस्त किया जाएगा। तो ना सिर्फ आर्थिक मोर्चे पर, आर्थिक व्यवस्था जो है वो मान सकते हैं कि जनता के हिसाब से शायद चौपट नज़र आ रही थी उनको, और सुरक्षा व्यवस्था भी कुछ ऐसी थी, तो यहाँ पे एक जो बदलाव है वो देखने को मिलेगा आपको।
देखिए, लेबर पार्टी की जो नीतियाँ रही हैं उसमें हम देख रहे हैं कि जब से कीर स्टार्मर ने पार्टी का नेतृत्व संभाला है, उन्होंने उन नीतियों में एक संतुलन बनाने का प्रयास किया है। और ये जितने भी मुद्दे हैं, चाहे वो इमिग्रेशन का मुद्दा हो, लोगों की जो आर्थिक क्षमता है उसको बढ़ाने का मुद्दा हो, एनएचएस पर जो बढ़ता हुआ दबाव दबाव है उससे निजात पाने का मुद्दा हो, ये सारे मुद्दे ब्रिटेन की राजनीति को आज नहीं बहुत समय से वहाँ के लोगों के बीच एक चिंता का विषय रहे हैं।
हम्म।
तो जिस प्रकार से उन्होंने अपनी पार्टियों की नीतियों को संतुलित किया है, उसे एक जो बज़ाहिर एक बहुत ज़्यादा लेफ्टिस्ट पार्टी लगती थी उसको सेंटर की तरफ लेकर आए हैं। उसके अंदर बहुत सारे ऐसे तत्व जो एंटी सेमिटिज्म जैसे मुद्दे हैं उसको लेकर उन्होंने उन चीज़ों को एड्रेस किया है। पार्टी की एक रीब्रांडिंग की है उन्होंने एक तरह से लेबर पार्टी की।
हम्म।
तो ऐसा ये उम्मीद की जा सकती है कि उन्होंने पार्टी की रीब्रांडिंग के साथ साथ इन सब चुनौतियों को भी ध्यान में रखा होगा कि पार्टी को अगर जनता सेवा का अवसर देती है तो उस जनादेश को मिलने के बाद किस तरह से इन मुद्दों पर उनकी सरकार जो है वो डिलीवर करेगी।
जी।
तो उम्मीद की जानी चाहिए। हालाँकि उन्होंने एक बड़ा विस्तृत चुनावी घोषणा पत्र जारी किया था और उसमें बहुत सारे मुद्दों पर विस्तार से उन्होंने अपनी पार्टी का पक्ष रखा था।
जी बिल्कुल, और ख़ासतौर से लेबर पार्टी ने जो चुनावी अपने मुद्दे बताए उसमें ना सिर्फ जो हम बात करते हैं इंफ्रास्ट्रक्चर को और ज़्यादा मजबूत करने की उसका जिक्र किया गया, और साथ ही किस तरीके से जो निवेश के विकल्प हैं उनको बढ़ाने पर भी ज़ाहिर तौर पर जो ज़ोर है वो दिया गया है इसमें। लेकिन अगर बात की जाए कुल जो सीटें हैं उसमें अब अगर ताज़ा जानकारी आप हमारे दर्शकों को बता पाएँ कि कितनी सीटें जो हैं वो फिलहाल अब लेबर पार्टी के पक्ष में नज़र आ रही हैं।
बिल्कुल, अगर ताज़ा नतीजों की आप बात करें, बहुत तेज़ी के साथ ये नतीजे आए हैं। ये लग रहा था कि नतीजा आने में काफ़ी समय लगेगा, लेकिन मैं आपको बताऊँ कि साढ़े छः सौ संसदीय सीटों में से सिर्फ तेईस सीटों की घोषणा रह गई है, बाकी सबके नतीजे आ चुके हैं।
जी।
405 सीटें लेबर पार्टी अब तक जीत चुकी है।
हम्म।
कंजर्वेटिव पार्टी को 112 सीटें मिली हैं, लिबरल डेमोक्रेट्स को उनहत्तर सीटें मिली हैं और उसके अलावा अन्य दलों को थोड़ी थोड़ी सीटें मिली हैं।
जी। हम्म।
जो लेबर पार्टी है उसकी जो बढ़त है उसका अंदाज़ा आप इस बात से लगाइए कि उसने 205 सीटें गेन की हैं और कंजर्वेटिव पार्टी की हार का अंदाज़ा आप इससे लगाइए कि उसने 241 सीटें लूज़ की हैं।
जी।
जो लिबरल डेमोक्रेट्स हैं उन्होंने भी इकसठ सीटें जो हैं वो अपने खाते में बढ़ाई हैं।
हम्म।
जो कंजर्वेटिव पार्टी है उसके बारे में जब मतदान ख़त्म हुआ तो एग्जिट पोल में ये आकलन किया जा रहा था, ये अनुमान लगाया जा रहा था कि वो 131 सीटें जीतेगी और उस 131 सीटों के बारे में कहा जा रहा था कि वो कंजर्वेटिव पार्टी के इतिहास में उसका सबसे ख़राब प्रदर्शन होगा।
जी।
लेकिन अभी जो स्थिति है उसके हिसाब से वो 131 तक भी पहुंचती दिखाई नहीं दे रही है और ऐसा लगता है कि वो उससे भी कहीं नीचे रहने वाली है और लेबर पार्टी एक बड़े ऐतिहासिक प्रदर्शन की तरफ बढ़ रही है।
हम्म।
कंजर्वेटिव पार्टी के कई बड़े चेहरे चुनाव हार गए हैं, जिन्होंने पिछली सरकारों में मंत्री पद संभाले थे वो चुनाव हार गए हैं और लेबर पार्टी के नेताओं ने बड़े-बड़े चेहरों को हराया है।
जी।
महिलाओं की बड़ी संख्या जीत कर आई है, ये भी बात इस चुनाव में एक खास रही है।
जी बिल्कुल, तो फिलहाल अगर देखा जाए तो कंजर्वेटिव पार्टी जो है करारी शिकस्त का सामना उसको करना पड़ रहा है, बड़ी हार, और वहीं लेबर पार्टी जो है वो ऐतिहासिक प्रचंड जीत की तरफ आगे बढ़ रही है। बहुत बहुत शुक्रिया मलिका आपका हमारे साथ जुड़ने के लिए, तमाम जानकारी हमारे दर्शकों तक पहुंचाने के लिए। तो ब्रिटेन में जो बदलाव है वो तो यहाँ देखा जा रहा है। भाई और खबरों का रुख कर लेते हैं, बात करते हैं मध्य प्रदेश की, जहां के खंडवा शहर की गुलमोहर कॉलोनी में एंटी टेररिस्ट स्क्वाड द्वारा छापा मारकर आतंकी गतिविधियों में संलिप्त दो लोगों को गिरफ्तार किया गया है। एटीएस ने फैजान नाम के युवक को कंजर मोहल्ला सलूजा कॉलोनी से और एक नाबालिग को गुलमोहर कॉलोनी से पूछताछ के लिए हिरासत में लिया है। माना जा रहा है कि इनके तार कोलकाता के आतंकी हमले से जुड़े हो सकते हैं। लगभग एक साल पहले एटीएस ने इस सिलसिले में शहर के खान शाहवली क्षेत्र से रकीब नामक युवक को पकड़ा था। गिरफ्तार आतंकी लोन वुल्फ अटैक की योजना बना रहे थे। निशाने पर सुरक्षा बल थे। आतंकी के पास से भारी मात्रा में आपको बता दें आईएम आईसिस और अन्य आतंकी संगठनों का जिहादी साहित्य, फोन, एक पिस्टल, पांच जिंदा कारतूस और सिम सिमी सदस्यता के फॉर्म मिले हैं।
वहीं मुख्यमंत्री मोहन यादव ने कहा है कि खंडवा में आतंकी संगठन इंडियन मुजाहिदीन से जुड़े संदेही को पकड़ने में सफलता प्राप्त की गई है। आतंकी देश के लिए खतरा है। मध्य प्रदेश पुलिस हर तरह की चुनौती से निपटने में सक्षम है।
किसी भी घटना के खिलाफ मध्य प्रदेश सरकार बहुत सजग है और सतर्क है, पुलिस भी बहुत सतर्क है। मैं पुलिस को बधाई देना चाहूँगा। खंडवा के एक दुर्दांत आतंकवादी को पकड़ने की एक बड़ी कार्रवाई हुई है और इस अवसर पर ये बताना चाहूँगा, मध्य प्रदेश शांति का टापू है। यहाँ किसी प्रकार की ऐसी घटनाओं के लिए कोई जगह नहीं है। यशस्वी प्रधानमंत्री श्रीमान नरेंद्र मोदी जी के नेतृत्व में देश के दुश्मनों से निपटने के लिए पूरा प्रदेश और पूरा देश इस सन्नद्ध है और यही कारण है कि खंडवा के एक बड़े घटना घटने से रोकी है और उम्मीद करूँगा कि ऐसे किसी भी घटना में सरकार सजगता के साथ अपनी भूमिका अदा करेगी और प्रशासन, पुलिस सभी व्यवस्था में तालमेल कराते हुए सभी घटनाओं में हम निपटने में इसी प्रकार से सतर्क और सजग रहेंगे।
और मध्य प्रदेश के बाद आइए बात कर लेते हैं राजधानी दिल्ली की, जहाँ मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल की जमानत याचिका पर आज हाईकोर्ट ने सीबीआई को नोटिस जारी किया है। अगली सुनवाई 17 जुलाई को होगी। केजरीवाल फिलहाल 12 जुलाई तक न्यायिक हिरासत में हैं। दिल्ली सीएम शराब नीति से जुड़े मनी लॉन्ड्रिंग मामले में पहले से ही तिहाड़ जेल में बंद हैं। केजरीवाल ने सीबीआई केस में अपनी गिरफ्तारी और 14 दिन की न्यायिक हिरासत में भेजे जाने के फैसले को भी हाईकोर्ट में चुनौती दी है, जबकि निचली अदालत ने उन्हें जमानत दे दी थी। और बात करते हैं छत्तीसगढ़ की, जहाँ जांजगीर चंपा जिले से एक दर्दनाक खबर सामने आई। यहाँ के बिर्रा क्षेत्र के किकरदा गाँव में कुएँ में गिरने से पाँच लोगों की मौत हो गई। ये दुखद हादसा उस वक्त हुआ जब कुएँ में गिरी लड़, लड़की को निकालने के लिए कुएँ में उतरे पाँच लोग जहरीली गैस की चपेट में आ गए। लंबे समय से ढके होने से कुएँ में जहरीली गैस बन गई थी और उसी वजह से ये दर्दनाक हादसा जो है वो सामने आया। और अब बात करते हैं उत्तर प्रदेश के हाथरस में हुए हादसे को लेकर भी। जी हाँ, हाथरस हादसे पर आज SIT की रिपोर्ट आ सकती है, जिसके बाद कई लोगों पर गाज गिरने का अनुमान है। इस बीच आज नेता पक्ष राहुल गांधी हाथरस और अलीगढ़ में पीड़ितों से मिलने पहुँचे और उन्हें सांत्वना दी। सत्संग हादसे में पुलिस ने अब तक छह लोगों को गिरफ्तार कर लिया है। इनमें से चार पुरुष और दो महिलाएँ शामिल हैं। वहीं मुख्य आरोपी की तलाश में यूपी समेत बाहरी राज्यों से भी छापे मारे जा रहे हैं। मुख्य आरोपी प्रकाश मधुकर पर एक लाख का इनाम घोषित किया गया है। पुलिस के अनुसार सेवादारों ने भीड़ को रोकने की कोशिश नहीं की और पुलिस के साथ सहयोग भी नहीं किया। सेवादारों के खिलाफ भी कार्रवाई की जा रही है। इस बीच सभी 121 मृतकों के शवों की पहचान कर ली गई है और उन्हें उनके परिवारों को सौंप दिया गया है। बुधवार तक तीन शव अज्ञात थे, उनमें से दो की पहचान देर रात की गई और एक परिवार ने वीडियो कॉल पर अलीगढ़ अस्पताल में एक शव की पहचान की।
वहीं हाथरस भगदड़ मामले की जाँच के लिए उत्तर प्रदेश सरकार ने तीन सदस्यीय न्यायिक आयोग का गठन किया है। आयोग की पहली बैठक कल देर शाम लखनऊ में हुई। इस दुखद घटना पर गठित न्यायिक आयोग की अध्यक्षता इलाहाबाद हाईकोर्ट के रिटायर्ड जज जस्टिस ब्रिजेश कुमार श्रीवास्तव कर रहे हैं। उनके अलावा सेवानिवृत्त आईएएस अधिकारी हेमंत राव और सेवानिवृत्त आईपीएस अधिकारी भावेश कुमार इसमें शामिल हैं। आयोग के अध्यक्ष ब्रिजेश कुमार श्रीवास्तव ने कहा है कि आयोग इस मामले की गहनता से जाँच करेगा। उन्होंने कहा कि इस पूरे घटनाक्रम से जुड़े अधिकारी, बाबा के परिचित और सत्संग के आयोजकों सभी से आयोग पूछताछ करेगा और उनके बयान दर्ज किए जाएँगे।
आगे बढ़ना है, क्या काम करना है, क्योंकि लिमिटेड टाइम है। अभी are planning it, shortly will be visiting it. कोई फाइंडिंग तो अभी नहीं है, अभी तो शुरुआत हुई है आज। बहुत जल्दी हमें जो टाइम मिला हुआ है कमीशन को, will try to finish it up.
और हाथरस से हमारे संवाददाता नीरज सिंह फिलहाल हमारे साथ जुड़ चुके हैं। नीरज, अगर देखा जाए आज का दिन भी इस पूरे मामले को देखते हुए अहम माना जा रहा है, माना जा रहा है कि SIT जो है वो अपनी रिपोर्ट सौंप सकती है और दूसरी तरफ जो नेता विपक्ष हैं राहुल गांधी, आज वो भी वहां पहुँचे हैं।
देखिए, बिल्कुल SIT सौंप सकती है, क्योंकि SIT ने कल देर रात तक 12 बजे तक जो तमाम लोग हैं उनके बयान दर्ज किए हैं, पूछताछ करी है। जिला स्तर के तमाम जो कर्मचारी हैं वो SIT के सामने पेश हुए थे और उनसे पूछताछ हुई है। चाहे एटा के कर्मचारी हो, हाथरस के कर्मचारी हों, अलीगढ़ के हों या फिर आगरा के कर्मचारी हों। और आपको मैं बता दूँ कि पुलिसकर्मी से लेकर एसएसपी और तहसीलदार से लेकर एसडीएम और डीएम, इन तमाम जो लोग हैं उनसे पूछताछ हुई है। दूसरी फायर ब्रिगेड की जो जिनकी जिम्मेदारी दी गई थी, सुरक्षा की जिनके पास जिम्मेदारी थी, परमिशन जिस एसडीएम ने दी थी, तहसीलदार की जिसकी वहाँ पर ड्यूटी लगाई थी, जो स्वास्थ्य कर्मी थे, जब लोग जो भगदड़ में जो घायल लोग हुए थे या जिनकी मृत्यु हो गई थी वो अस्पताल में पहुँचे थे, तो वहाँ पर कितना स्टाफ मौजूद था, क्या कोई स्टाफ वहाँ से गायब था, तो ये तमाम लोग हैं जिनके जो बयान हैं वो SIT ने दर्ज किए हैं। और जो जानकारी हमें मिल रही है उसके अनुसार आज SIT शाम तक अपनी रिपोर्ट सौंप सकती है और उस रिपोर्ट के बाद जिले के कई सारे अधिकारियों के ऊपर गाज गिरना तय है, क्योंकि योगी आदित्यनाथ ने स्पष्ट कर दिया था कि जो भी इसमें दोषी पाए जाएँगे, जिन लोगों ने भी अपनी ड्यूटी पूरी तरीके से नहीं की है, जिन्होंने भी कार्य में जो शिथिलता है वो बरती है, उनके ऊपर सख्त से सख्त कार्रवाई की जाएगी।
हम्म। जी।
राहुल गांधी पहुँचे हैं आज, सबसे पहले अलीगढ़ पहुँचे थे, जहाँ पीड़ित हैं उनके परिजनों से उन्होंने मुलाकात की।
हम्म।
हाथरस पहुँचे, हाथरस में भी जो पीड़ित परिवार के लोग थे उनसे साथ उन्होंने बात की और राहुल गांधी का ये स्पष्ट कहना था कि जो भी इसमें दोषी हैं और ख़ासतौर से प्रशासन की कमियों का जिक्र उन्होंने किया और योगी सरकार से उन्होंने अपील की कि ज़्यादा से ज़्यादा दिल खोलकर जो मुआवजा है वो दें, क्योंकि इस समय इन लोगों को ज़रूरत है। अगर मुआवजा समय पे मिल जाएगा बेहतर है, अगर ज़्यादा समय मुआवजे में लगेगा तो उसका जो लाभ है वो नहीं मिल पाएगा।
जी।
लेकिन इसके बाद भी राहुल गांधी ने इस बात का जिक्र ज़रूर किया कि वो राजनीति करने नहीं आए, लेकिन चलते चलते वो राजनीति भी कर गए।
हम्म।
उन्होंने बाबा का कहीं जिक्र नहीं किया, बाबा के अनुयायियों का कहीं जिक्र नहीं किया, बाबा के सेवादारों का कहीं जिक्र नहीं किया, ये तक नहीं कहा कि बाबा ने इतना बड़ा सत्संग का आयोजन किया उसके खिलाफ कार्रवाई की जानी चाहिए। यानी प्रशासन की कमियों का जिक्र उन्होंने किया, लेकिन भोले बाबा और उनके तमाम सेवादारों का जिक्र उन्होंने किया।
जी। हम्म।
तो चलते चलते राहुल गांधी राजनीति भी कर गए यहाँ से, भले ही वो इनकार कर रहे थे कि वो राजनीति करने नहीं आए हैं।
जी बिल्कुल, और शायद इसी उद्देश्य के साथ ही हम मान सकते हैं जो राहुल गांधी वहाँ पहुँचे थे भी, क्योंकि जिस तरीके के दर्दनाक हादसा हुआ था उस पर जाहिर तौर पर राजनीति करना सही नहीं, लेकिन अगर देखा जाए क्योंकि SIT जो है वो अपना काम कर रही है और जैसा आपने कहा कि अगर कहीं लापरवाही हुई है तो ये जाहिर तौर पर वहाँ पे जो गाज है वो गिरती हुई नज़र भी आ सकती है। लेकिन ऐसे में जो मुख्य आरोपी की जब गिरफ्तारी की बात हम कर रहे हैं तो उसके लिए क्या कुछ किस तरीके से जो टीम है वो अलग अलग जगह पर रवाना हुई है?
देखिए बिल्कुल, हाथरस पुलिस लगातार छापेमारी की कार्रवाई कर रही है और कई सारी टीमें इसके लिए बनाई गई हैं। मध्य प्रदेश तक जो टीमें हैं हाथरस की वो पहुंची हैं। इसके अलावा उत्तर प्रदेश में कई सारे इलाके हैं, चाहे एटा की बात करें, मैनपुरी की बात करें, कासगंज की बात करें, वहाँ पर लगातार छापेमारी की कार्रवाई चल रही है। बाबा को खोजने का काम चल रहा है। बाबा का जो मुख्य आयोजक है उसके लेकर भी जो यूपी पुलिस है वो लगातार छापेमारी की कार्रवाई कर रही है। दूसरी स्टेट की पुलिस से संपर्क में भी है। एक लाख रुपए का जो इनाम है वो भी घोषित कर रखा है और ये कहा गया है कि जो भी उसके बारे में सूचना देगा उसका नाम गुप्त रखा जाएगा। तो तमाम प्रयास उत्तर प्रदेश पुलिस के द्वारा किए जा रहे हैं और कहीं ना कहीं हमें ये देखना होगा कि जिसमें छः लोग गिरफ्तार हुए हैं, जो आयोजक समिति में अभी शामिल थे, ये छः लोग जिनको गिरफ्तार किया है, अभी भी कई सारे लोगों को हिरासत में लेकर उत्तर प्रदेश पुलिस पूछताछ कर रही है और इन आयोजकों की तरफ से पुलिस की पूछताछ में ये बताया गया है कि भगदड़ उस समय हुई जब मंच से ये कहा गया कि आप बाबा के पैरों की धूल ले सकते हैं और उस धूल को अगर आप माथे से लगाएंगे, अपने घरों में रखेंगे तो आपके तमाम कष्ट दूर हो जाएंगे और उसी धूल को लेने के लिए ये भगदड़ मची और उसके बाद ये इतना बड़ा हादसा हुआ।
जी। हम्म। जी। जी। हम्म।
तो प्रशासन की जिम्मेदारी है, लेकिन जो आयोजक थे उनकी भी जिम्मेदारी बनती है।
जी।
अब ये देखना होगा कि SIT अपनी रिपोर्ट सौंपेगी और सरकार किस तरह की कार्रवाई करती है।
जी बिल्कुल, बड़ी जवाबदेही आयोजकों की भी है जो कि अब तक पल्ला झाड़ते हुए नजर आ रहे थे और देखना ये होगा कि इसमें और जो बड़ी कार्रवाई है वो क्या होती नजर आती है। फिलहाल बहुत बहुत शुक्रिया नीरज इस महत्वपूर्ण जानकारी के लिए। और अब आइए आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं ओडिशा हाईकोर्ट के। दरअसल यहाँ senior justice doctor Vidyut Ranjan Sarangi ने झारखंड हाईकोर्ट के एक नए चीफ जस्टिस के रूप में शपथ ली। झारखंड के राज्यपाल सीपी राधाकृष्णन ने राजभवन में उन्हें शपथ दिलाई। सुप्रीम कोर्ट कॉलेजियम ने 27 दिसंबर 2023 को डॉक्टर वी आर सारंगी को झारखंड हाईकोर्ट का चीफ जस्टिस बनाने की अनुशंसा की थी।
तो जस्टिस विद्युत रंजन सारंगी झारखंड हाईकोर्ट के यहाँ न्यायाधीश बने हैं। राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ की प्रतिवर्ष होने वाली अखिल भारतीय स्तर की प्रांत प्रचारक बैठक 12, 13 और 14 जुलाई को रांची में होगी। मई और जून में संपन्न संघ के प्रशिक्षण वर्गों की लगभग दो माह की श्रृंखला के पश्चात देश भर के सभी प्रांत प्रचारक इस बैठक में उपस्थित रहेंगे। संघ की संगठन योजना में कुल 46 प्रांत बनाए गए हैं। बैठक में संघ के प्रशिक्षण वर्ग के वृत्तांत एवं समीक्षा, आगामी वर्ष की योजना का क्रियान्वयन, सरसंघचालक का वर्ष 2024 और 25 की प्रवास योजना जैसे विषयों पर चर्चा की जाएगी। साथ ही संघ शताब्दी वर्ष 2025 और 26 के आग्रह और उपक्रमों पर बैठक में विचार होगा। बैठक के लिए सरसंघचालक 8 जुलाई को रांची पहुँचने वाले हैं। और आइए अब बात करते हैं संपूर्णता अभियान की। नीति आयोग के संपूर्णता अभियान का आगाज हो गया है। संपूर्णता अभियान 30 सितंबर तक चलेगा। संपूर्णता अभियान का उद्देश्य देश भर के 112 आकांक्षी जिलों और 500 आकांक्षी ब्लॉकों में छह प्रमुख संकेतकों की परिपूर्णता प्राप्त करने के लिए निरंतर प्रयास करना है। पेश है इस पर यह खास रिपोर्ट।
नीति आयोग ने 4 जुलाई से 30 सितंबर तक तीन महीने का संपूर्णता अभियान शुरू किया है, जिसका उद्देश्य देश भर के 112 आकांक्षी जिलों और 500 आकांक्षी ब्लॉकों में छह प्रमुख संकेतकों की परिपूर्णता प्राप्त करने के लिए निरंतर प्रयास करना है। संपूर्णता अभियान के तहत जिन आकांक्षी ब्लॉकों में छह चिन्हित प्रमुख संकेतकों पर ध्यान दिया जाएगा, इनमें पहली तीन महीने के दौरान प्रसव पूर्व देखभाल के लिए पंजीकृत गर्भवती महिलाओं का प्रतिशत, ब्लॉक में लक्षित जनसंख्या के मुकाबले मधुमेह की जाँच कराने वाले व्यक्तियों का प्रतिशत, ब्लॉक में लक्षित जनसंख्या के मुकाबले उच्च रक्तचाप के लिए जांचे गए व्यक्तियों का प्रतिशत, आईसीडीएस कार्यक्रम के तहत नियमित रूप से पूरक पोषण लेने वाली गर्भवती महिलाओं का प्रतिशत, मृदा नमूना संग्रहण लक्ष्य के मुकाबले सृजित मृदा स्वास्थ्य कार्डों का प्रतिशत। ब्लॉक में कुल स्वयं सहायता समूहों के मुकाबले रिवॉल्विंग फंड प्राप्त करने वाले स्वयं सहायता समूहों का प्रतिशत का पता लगाना शामिल है। वहीं संपूर्णता अभियान के तहत 112 आकांक्षी जिलों में जिन छह चिन्हित संकेतकों पर ध्यान दिया जाएगा, उनमें पहली तिमाही के दौरान प्रसव पूर्व देखभाल के लिए पंजीकृत गर्भवती महिलाओं का प्रतिशत, आईसीडीएस कार्यक्रम के तहत नियमित रूप से पूरक पोषण लेने वाली गर्भवती महिलाओं का प्रतिशत 9 से 11 माह तक के बच्चों को लगे बीसीजी, डीपीटी थ्री, ओपीवी थ्री और खसरा के टीकाकरण का प्रतिशत, वितरित मृदा स्वास्थ्य कार्डों की संख्या, माध्यमिक स्तर पर कार्यात्मक विद्युत सुविधा वाले विद्यालयों का प्रतिशत, शैक्षणिक सत्र शुरू होने के एक महीने के भीतर बच्चों को पाठ्यक्रम पुस्तकें उपलब्ध कराने वाले स्कूलों का प्रतिशत के बारे में जानकारी जुटाना शामिल है। इस प्रयास को सफल बनाने और जमीनी स्तर पर ठोस प्रभाव डालने के लिए आकांक्षी जिले और ब्लॉक के लिए कुछ गाइडलाइंस बनाई गई हैं। इसके मुताबिक जिले और ब्लॉक छह संकेतकों को पूर्ण करने के लिए तीन महीने की कार्य योजना विकसित करेंगे। जिले और ब्लॉक प्रत्येक माह परिपूर्णता पर हुई प्रगति को ट्रैक करेंगे। जागरूकता और व्यवहार परिवर्तन अभियान लागू करेंगे। जिलाधिकारी समवर्ती निगरानी प्रक्षेत्र का दौरा करेंगे। देश के अपेक्षाकृत पिछड़े और दूरदराज के क्षेत्रों के तेजी से विकास को सुनिश्चित करने के लिए 112 जिलों को कवर करने वाले आकांक्षी जिला कार्यक्रम एडीपी को वर्ष 2018 में लॉन्च किया गया था। आकांक्षी जिला कार्यक्रम की सफलता को देखते हुए 2023 में प्रधानमंत्री ने आकांक्षी ब्लॉक कार्यक्रम को लॉन्च किया था, जिसका मकसद देश भर के 500 ब्लॉकों में स्वास्थ्य, पोषण, शिक्षा, पेयजल और स्वच्छता, कृषि, जल संसाधन, वित्तीय समावेशन और अवसंरचना जैसे कई क्षेत्रों में जरूरी सरकारी सेवाओं को पूरी तरह से पहुंचाना है। Bureau report, DD news.
तो नीति आयोग के संपूर्णता अभियान की शुरुआत उत्तर प्रदेश और उत्तराखंड में हो गई है। उत्तर प्रदेश के बुंदेलखंड इलाके के ललितपुर, जौनपुर जिले के ब्लॉक मछली शहर के साथ ही अंबेडकर नगर जिले में भी तीन आकांक्षी ब्लॉकों में जहां संपूर्णता अभियान की शुरुआत हुई, वहीं उत्तराखंड के बागेश्वर जिले के आकांक्षी ब्लॉक कपकोट में भी संपूर्णता अभियान का शुभारंभ हुआ।
नीति आयोग के संपूर्णता अभियान की शुरुआत देश भर के 112 आकांक्षी जिलों और 500 आकांक्षी ब्लॉकों में हो गई। इसमें उत्तर प्रदेश के बुंदेलखंड का ललितपुर ब्लॉक भी शामिल है। बुंदेलखंड के ललितपुर में आकांक्षी विकास खंड के रूप में चयनित मडावरा में संपूर्णता अभियान का आयोजन किया गया। इसके लिए बाकायदा मडावरा विकासखंड में एक जन जागरूकता रैली निकाली गई। रैली में राज्य के श्रम एवं सेवा योजन राज्य मंत्री मनोहर लाल पंत और नीति आयोग की नोडल अधिकारी गरिमा राव के साथ मुख्य विकास अधिकारी के के पांडे भी शामिल हुए।
यहाँ आकांक्षी ब्लॉक मड़ावरा जिला ललितपुर का, जिसमें सभी बच्चों आकर के और एएनएम और हमारी बहनें साथ में पूरा जुलूस के साथ में पूरे क्षेत्र में, मड़ावरा क्षेत्र में चले। इतना बढ़िया माहौल बना।
चार विभागों के कृषि विभाग, स्वास्थ्य विभाग, आंगनबाड़ी और एनआरएलएम, इन चार डिपार्टमेंटों के छः पैरामीटर्स पे सरकार ने ये निर्देश दिया है कि छः पैरामीटर्स पे शत प्रतिशत विकास खंड को सत्यापित किया जाए। ये त्रैमासिक लक्ष्य है।
वहीं जौनपुर जिले के ब्लॉक मछली शहर में भी संपूर्णता अभियान का आगाज हुआ। इस दौरान स्वास्थ्य, पोषण, शिक्षा, कृषि एवं सामाजिक क्षेत्र में प्रगति लाने के लिए विशेष गतिविधियों एवं कार्यक्रमों का आयोजन किया गया।
स्वास्थ्य में हाइपरटेंशन और डायबिटीज है तो इसका हम परीक्षण शत प्रतिशत परीक्षण करेंगे। परीक्षण में जितने भी हमारे बीमार व्यक्ति पाए जाएँगे उनको प्रॉपर इलाज की सुविधा दी जाएगी। शिक्षा विभाग में हर शिक्षा चलो अभियान सारे सारी सारे बच्चों को स्कूल भेजा जाएगा। कृषि विभाग में मृदा परीक्षण किया जाएगा।
संपूर्णता अभियान में हम लोग प्रेग्नेंट लेडी, उसका संपूर्ण जाँच, खून का जाँच, ब्लड शुगर जाँच, हाइपरटेंशन का जाँच, साथ साथ उनको खाने पीने की राय मशवरा देना, जिससे जच्चा बच्चा दोनों स्वस्थ हो, किसी प्रकार का बीमारी या संकट का सामना न करना पड़े।
संपूर्णता अभियान के तहत उत्तर प्रदेश के अंबेडकर नगर जिले में तीन आकांक्षी ब्लॉकों का चयन किया गया है। अंबेडकर नगर जिले के भियाव, भीटी और टांडा विकास खंड को इस अभियान के लिए चुना गया है। जिला मुख्यालय के लोहिया भवन में इस अभियान का शुभारंभ जिलाधिकारी अविनाश सिंह द्वारा किया गया।
पूरे देश के ऐसे विकासखंड जो कि आर्थिक रूप से, सामाजिक रूप से पिछड़े हुए हैं, इनका पूरी ओवरऑल इनको चेंज करने के उद्देश्य से, इनका विकास करने के उद्देश्य से 500 विकासखंडों का चयन किया गया है, जिसमें से हमारे अंबेडकर नगर के भी तीन विकासखंड हैं जिनको का जिनका चयन आकांक्षात्मक विकासखंड के रूप में किया गया है, भीटी, भियाव और टांडा।
उत्तर प्रदेश के साथ ही उत्तराखंड में भी आकांक्षी जिला और आकांक्षी ब्लॉक में संपूर्णता अभियान की शुरुआत हो गई। इसी कड़ी में बागेश्वर जिले के ब्लॉक कपकोट में भी संपूर्णता अभियान के तहत विभिन्न कार्यक्रम आयोजित किए गए। इस योजना के तहत आगामी सितंबर महीने तक 100 प्रतिशत लाभार्थियों को इसका लाभ देने का लक्ष्य रखा गया है।
देश के यशस्वी प्रधानमंत्री माननीय मोदी जी और हमारे प्रदेश के यशस्वी मुख्यमंत्री श्री पुष्कर धामी जी का आभार व्यक्त करता हूँ। ये उन्हीं की सोच है कि सबका साथ सबका विकास। चार जुलाई से लेकर तीस सितंबर तक का तीन <clears throat> जो इंडिकेटर्स हैं हमारा स्वास्थ्य, बाल विकास, इसके पोषण, मैं निश्चित तौर पर आपको आश्वस्त करता हूँ इन तीन महीने में हम लोग अपना लक्ष्य पूर्ण प्राप्त करेंगे। पूरा जिला प्रशासन हमारे साथ है, माननीय विधायक, माननीय प्रतिनिधि हमारे साथ है।
देश के पिछड़े और दूरदराज क्षेत्रों में तेजी से विकास को सुनिश्चित करने के लिए 112 जिलों को कवर करने वाला आकांक्षी जिला कार्यक्रम वर्ष 2018 में लॉन्च किया गया था, जिसका मकसद देश भर के 112 आकांक्षी जिलों और 500 ब्लॉकों में स्वास्थ्य, पोषण, शिक्षा, पेयजल और स्वच्छता, कृषि, जल संसाधन, वित्तीय समावेशन और अवसंरचना जैसे कई क्षेत्रों में जरूरी सरकारी सेवाओं को पूरी तरह से पहुंचाना है।
Bureau report, DD news.
तो देखिए आपने संपूर्णता अभियान से जुड़ी ये खास खबर। अब आइए रुख करेंगे बाकी की खबरों की तरफ। मेक इन इंडिया कार्यक्रम नए मील के पत्थर पार करता हुआ नजर आ रहा है। रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स पर कहा है कि पीएम के नेतृत्व में मेक इन इंडिया कार्यक्रम साल दर साल नए मील के पत्थर पार कर रहा है। भारत ने 2023 और 24 में रक्षा उत्पादन में अब तक की सबसे अधिक वृद्धि दर्ज की है। आप बता दें, उत्पादन का मूल्य एक लाख छब्बीस हजार आठ सौ सत्तासी करोड़ रुपए तक पहुंच गया है, जो 2023-24 में यानी पिछले वित्तीय वर्ष के उत्पादन मूल्य से 16.8% अधिक है। रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने कहा है कि डीपीएसयू रक्षा सामग्री बनाने वाले अन्य पीएसयू और निजी उद्योग सहित हमारे उद्योग को बहुत बहुत बधाई। सरकार भारत को अग्रणी वैश्विक रक्षा विनिर्माण केंद्र के रूप में विकसित करने के लिए अधिक अनुकूल व्यवस्था के लिए प्रतिबद्ध है। साथ ही अधिक वृद्धि दर्ज इसमें की गई है। किस तरीके से मेक इन इंडिया के तहत जो रक्षा उत्पादन है उसमें बड़ी वृद्धि है, अभी तक की सबसे बड़ी वृद्धि मानी जा रही है। थाईलैंड में भारत थाईलैंड संयुक्त सैन्य अभ्यास मैत्री का तेरहवां संस्करण जारी है। इस अभ्यास में भाग लेने के लिए भारतीय सेना की एक टुकड़ी थाईलैंड के दौरे पर है। थाईलैंड में भारत के राजदूत नागेश सिंह से खास बातचीत की संवाददाता मेघना देव ने।
हमारे साथ मौजूद हैं नागेश सिंह, जो थाईलैंड में भारत के राजदूत हैं। बहुत बहुत धन्यवाद सर दूरदर्शन से बात करने के लिए। सबसे पहले मैं आपसे पूछना चाहूंगी, अगर हम भारत और थाईलैंड की बात करें तो अभी वर्तमान में जो संबंध हैं वो किस पड़ाव पर हैं, कहाँ खड़े हैं?
देखिए, थाईलैंड जो है हमारा एक नेबर है जिसके साथ हमारे बड़े प्रगाढ़ संबंध हैं और 2000 साल से हैं, चाहे वो धर्म के मामले में हो, चाहे विचारों के मामले में हो, चाहे वो ट्रेड और इन्वेस्टमेंट के मामले में हो, कम से कम 2000 साल से। आज के ज़माने में अगर आप देखिएगा तो हमारे संबंध बहुत ही प्रगाढ़ हैं, इन द सेंस that बड़े वाइड स्प्रेड से हैं, मतलब राजनीतिक मामलों में, आर्थिक मामलों में, चाहे वो रक्षा का मामला हो, सांस्कृतिक तो आप जानती हैं और आप देख ही रही हैं इस शहर में कैसा है, जियो पॉलिटिक्स और जियो इकोनॉमिक्स इस एरिया में शिफ्ट कर रही है। थाईलैंड हमारी जो लुक और या अब एक्ट ईस्ट पॉलिसी है उसका एक बड़ा इंपॉर्टेंट पिलर बन के उभरेगा। मणिपुर में मोरे से लेके मेसॉट तक, यहाँ बाद में आगे वो दानांग वियतनाम तक जाएगा। तो एक बहुत महत्वपूर्ण पिलर होगा हमारी एक्ट ईस्ट पॉलिसी में और हमारी इंडो पैसिफिक स्ट्रैटेजी में।
अभी भी एक संयुक्त अभ्यास चल रहा है, अभ्यास मैत्री। किस तरीके से देखते हैं जो सुरक्षा के क्षेत्र में?
सुरक्षा के क्षेत्र में जो हमारे रिश्ते हैं वो बड़े निकट होते चले जा रहे हैं। जैसे आपने अभ्यास मैत्री का नाम लिया, इस तरह के हम लोग एयरफोर्स और रॉयल थाई नेवी के साथ भी हमारे होते हैं। कुछ एक्सरसाइजेज हमारे जो हैं जिसमें दूसरे देश भी इन्वॉल्व हैं, जैसे एक सिटमैक्स हम लोग करते हैं जिसमें सिंगापुर, इंडिया, थाईलैंड तीनों की जो जहाज हैं वो एक साथ बे ऑफ बंगाल में एक्सरसाइज करते हैं। जो थ्रेट परसेप्शंस हैं वो कॉमन हैं, क्योंकि देखिए ना, एक तो ट्रेडिशनल सिक्योरिटी थ्रेट्स होते हैं, बट जो नॉन ट्रेडिशनल सिक्योरिटी थ्रेट्स हैं, जैसे जो अन, हाँ, चाहे वो साइबर क्राइम्स हो, चाहे वो ह्यूमन ट्रैफिकिंग हो, ड्रग ट्रैफिकिंग हो, पायरेसी हुआ, illegal, unregulated and unauthorised fishing हुआ, ये सब कॉमन है।
नौकरी का झांसा देकर उनको साउथ ईस्ट एशियन देशों में लाया जाता है, जैसे कंबोडिया, लाओस, म्यांमार, थाईलैंड जैसे जगहों से ये खबरें लगातार आ रही हैं।
ये प्रॉब्लम है ज़्यादा म्यांमार में, थोड़ा बहुत इन लाओस में है, थोड़ा कंबोडिया में है। थाईलैंड केवल एक ट्रांजिट रूट है, लोग यहाँ आते हैं क्योंकि वीज़ा फ्री रजीम है।
जो नौकरी का झांसा देकर जो स्कैम चलाया जा रहा है, जिसमें कई युवा फंस रहे हैं और लगातार निरंतर ऐसे मामले सामने आ रहे हैं, उस पर खास तौर पर प्रकाश डाला है। कैमरा पर्सन एके के साथ मैं मेघना देव, DD News, थाईलैंड।
और आइए बात करते हैं बाढ़ से प्रभावित राज्यों में सबसे पहले असम की, जो कि बाढ़ से बेहाल है। मुख्यमंत्री हिमंत बिस्वा शर्मा लगातार बाढ़ पीड़ितों से भी मिल रहे हैं और प्रभावित इलाकों का दौरा कर रहे हैं। असम के कई क्षेत्रों में ब्रह्मपुत्र, धनसिरी, दिखो, दिसांग, कुशियारा नदी के साथ ही दूसरी कई नदियाँ खतरे के निशान से ऊपर बह रही हैं। उनतीस जिलों के 2800 गाँवों में 21 लाख से ज्यादा लोग बाढ़ से प्रभावित हुए हैं। अकेले मोरीगांव जिले में बाढ़ की स्थिति गंभीर बनी हुई है और हजारों लोग यहां प्रभावित हैं। जिला प्रशासन के मुताबिक जिले के एक सौ चौरानवे गाँव जलमग्न हैं। असम राज्य आपदा प्रबंधन प्राधिकरण के अनुसार असम में बाढ़ से मरने वालों की संख्या बढ़कर बावन हो चुकी है। उनतालीस हजार से अधिक बाढ़ पीड़ित छह सौ अंठानवे राहत शिविरों में शरण ले लिए हुए हैं। प्रशासन ने बाढ़ प्रभावित इलाकों में 10 मेडिकल टीम की तैनाती की है। बाढ़ के पानी से उनका घरेलू सामान, धान, चावल और जो फसल है वो भी बर्बाद हो गई।
अभी असम में बाँध का स्थिति सुधर गया है और आ, पानी कम हुआ है, लेकिन जहां जहां एम्बैंकमेंट ब्रिज हो गया उधर का लोगों का परेशानी बना हुआ है। हम कोशिश कर रहा हूं जितना हो सकता है सबको मदद करने का।
वहीं बिहार के अलग अलग जिलों में मानसून खासा एक्टिव हो गया है। दो तीन दिनों से राज्य के अलग अलग हिस्सों में खूब बारिश देखने को मिल रही है। वहीं आज पटना सहित राज्य के 36 जिलों में बारिश का अलर्ट जारी किया गया है। आठ जिलों में भारी बारिश की संभावना जताई गई है। पटना में गंगा का जलस्तर हर घंटे पाँच सेंटीमीटर बढ़ रहा है। कोसी, गंडक, बूढ़ी गंडक, कमला, बलान, गंगा, सोन नदियों का भी जलस्तर लगातार बढ़ रहा है। दरभंगा, पूर्णिया, सहरसा, मधुबनी, पूर्वी चंपारण और सीतामढ़ी में बाढ़ का खतरा मंडरा रहा है। बाबा बर्फानी के दर्शनों के लिए श्री अमरनाथ यात्रा जारी है। तीर्थयात्रियों का एक और जत्था पंथ चौक श्रीनगर बेस कैंप से रवाना हो गया। कड़ी सुरक्षा के बीच पंथा चौक यात्रा आधार शिविर से बालटाल और पहलगाम मार्गों के लिए रवाना हुई थी। श्री अमरनाथ यात्रा शुरू होने के बाद से बाबा बर्फानी के दर्शन के लिए रोज श्रद्धालु जयकारे लगाते हुए बेस कैंप से रवाना हो रहे हैं। इस पवित्र यात्रा के दौरान सेना के जवान श्रद्धालुओं की पूरी मदद कर रहे हैं। रास्ते में जगह जगह मेडिकल शिविर लगाए गए हैं ताकि किसी श्रद्धालु को स्वास्थ्य संबंधी परेशानी होती है तो तुरंत उसे उपचार दिया जा सके। और बात मध्य प्रदेश की, जहाँ धार की ऐतिहासिक भोजशाला के सर्वेक्षण के मामले में मध्य प्रदेश हाईकोर्ट की इंदौर खंडपीठ ने भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण की रिपोर्ट पेश करने के लिए 10 दिन का समय और दिया है। गुरुवार को सुनवाई के दौरान कोर्ट ने एएसआई को 15 जुलाई या उससे पहले सर्वे रिपोर्ट अनिवार्य रूप से प्रस्तुत करने को कहा है। मामले में अब अगली सुनवाई 22 जुलाई को होगी। दरअसल हाईकोर्ट की इंदौर खंडपीठ ने 11 मार्च को एक आदेश जारी करके एएसआई से ज्ञानवापी की तर्ज पर धार की भोजशाला का भी पुरातात्विक सर्वेक्षण करने का निर्देश दिया था। एएसआई को छह सप्ताह में सर्वे पूरा करके 29 अप्रैल को कोर्ट में रिपोर्ट प्रस्तुत करनी थी, लेकिन अत्याधुनिक उपकरणों की आवश्यकता का हवाला देकर एएसआई ने समय बढ़ाने की मांग की थी। एएसआई की ओर से कोर्ट में बताया गया कि वैज्ञानिक सर्वे में 650 से अधिक आर्टिकल सामने आए हैं। और वहीं केरल में Thiruvananthapuram city cyber crime police ने 6 जुलाई की होने वाली विदिशा मेडिकल ग्रेजुएट परीक्षा के प्रश्न पत्र बेचने के लिए टेलीग्राम समूह पर विज्ञापन देने वाले कुछ गिरोह के खिलाफ मामला दर्ज किया है। मामला सार्वजनिक परीक्षा अनुचित साधनों की रोकथाम अधिनियम 2024 के तहत दर्ज किया गया है। इस कानून के तहत दर्ज होने वाला ये राज्य का पहला मामला है। ऐसे घोटालों का पता लगाने के लिए पुलिस के साइबर डिवीजन ने घोषणा की थी कि उसने विभिन्न टेलीग्राम चैनलों सहित सोशल मीडिया पर 24 घंटे साइबर गश्त शुरू की है और उसी के तहत एफएमजी परीक्षा पत्र की बिक्री के लिए विज्ञापन जिसमें दिया गया था, इस पर कार्रवाई होती नजर आई।
और बात देश की लाइफलाइन कही जाने वाली ट्रेन यानी रेलवे की, दरअसल केंद्र सरकार पुश पुल तकनीक की एक सौ पैंसठ अमृत भारत ट्रेनें चलाने जा रही है। इनमें स्लीपर और जनरल कोच होंगे। इसकी विशेषता ये होगी कि अमृत भारत को पुश पुल तकनीक से अधिकतम 130 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से चलाया जाएगा। इसमें ट्रेन में दो इंजन होंगे, एक आगे एक पीछे, जिससे ट्रेन तेजी से पिकअप कर सकेगी और तेजी से रुक सकेगी। इससे ट्रेन की औसत गति राजधानी और शताब्दी से अधिक होगी। अमृत भारत ट्रेन इस प्रीमियम ट्रेनों से दो से ढाई घंटे पहले मंजिल तक पहुंचेगी और किराया उनसे कम होगा। आपको बता दें कि रेलवे बोर्ड ने वित्तीय वर्ष 2024 और 25 और 2025 और 26 में लगभग 10,000 स्लीपर और जनरल श्रेणी के कोच उत्पादन योजना को मंजूरी दे दी है। 2024 और 25 में करीब चार हज़ार चार सौ पिचासी जनरल कोच और स्लीपर कोच का उत्पादन का लक्ष्य रखा गया है, जबकि अगले वित्तीय वर्ष में इसकी संख्या बढ़ाकर 5,444 की गई है। वहीं अर्थव्यवस्था के सभी आठ प्रमुख उद्योगों में कोयला क्षेत्र ने मई में दस दशमलव दो फीसदी की वृद्धि दर्ज की है। कोयला मंत्रालय ने ये जानकारी दी। कोयला उद्योग का सूचकांक मई में एक सौ चौरासी दशमलव सात अंक पर पहुंच गया, जबकि पिछले वर्ष इसी माह के दौरान ये एक सौ सड़सठ दशमलव छह अंक था। वाणिज्य एवं उद्योग मंत्रालय द्वारा जारी आठ प्रमुख उद्योगों के सूचकांक आईसीआई के मुताबिक मई 2024 के महीने के लिए आठ प्रमुख उद्योगों में बिजली उद्योग के बाद कोयला क्षेत्र ने दस दशमलव दो फीसदी की सबसे अधिक बढ़ोतरी दर्ज की है। आपको बता दें कि आईसीआई सीमेंट, कोयला, कच्चा तेल, विद्युत, उर्वरक, प्राकृतिक गैस, रिफाइनरी उत्पाद और इस्पात जैसे आठ प्रमुख उद्योगों के संयुक्त और अलग-अलग उत्पादन संबंधी प्रदर्शन को मापता है। और वहीं आर्थिक वृद्धि, रोजगार सृजन और तकनीकी उन्नयन में एमएसएमईज की अहम भूमिका है। इसी को देखते हुए केंद्र सरकार भी एमएसएमईज को बढ़ावा देने के लिए कई नीतियां ला रही है। इन नीतियों का सीधा फायदा रोजगार में बढ़त के रूप में देखने को मिलता है। उद्यम पंजीकरण पोर्टल के आंकड़ों के अनुसार एमएसएमई मंत्रालय के साथ पंजीकृत सूक्ष्म, लघु और मध्यम उद्यमियों द्वारा सृजित किया गया कुल रोजगार 20 करोड़ का आंकड़ा पार कर गया है। 4 जुलाई तक चार दशमलव छह आठ करोड़ उद्यम पंजीकृत एमएसएमई ने बीस दशमलव एक नौ करोड़ नौकरियों की सूचना दी, जिसमें जीएसटी मुक्त अनौपचारिक सूक्ष्म उद्यमियों द्वारा दो दशमलव तीन दो करोड़ नौकरियां शामिल हैं। एक और अच्छी बात यह है कि अब तक बताई गई कुल नौकरियों में से चार दशमलव पाँच चार करोड़ नौकरियां महिला कर्मचारियों को मिली हैं। और बात खेल जगत की, मौजूदा चैंपियन नीरज चोपड़ा 26 जुलाई से शुरू होने वाले पेरिस ओलंपिक में भारत की 28 सदस्यीय एथलेटिक्स टीम की अगुवाई करेंगे। भारतीय एथलेटिक्स टीम में 17 पुरुष और 11 महिला खिलाड़ी शामिल हैं।
भारतीय टेनिस खिलाड़ी सुमित नागल पेरिस ओलंपिक में हिस्सा लेंगे। अंतर्राष्ट्रीय टेनिस फेडरेशन ने पुष्टि की है कि सुमित नागल पेरिस ओलंपिक के पुरुष एकल स्पर्धा में अपनी चुनौती पेश करेंगे। ये दूसरी बार है जब नागल ओलंपिक खेलों में हिस्सा लेंगे। इससे पहले सुमित नागल ने 2020 में हुए टोक्यो ओलंपिक में हिस्सा लिया था। टोक्यो ओलंपिक में नागल दूसरे दौर में हारकर बाहर हो गए थे। वहीं अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति ने आगामी 26 जुलाई से पेरिस में शुरू होने जा रहे ओलंपिक गेम्स 2024 को लेकर दिशा निर्देश जारी किए हैं। गाइडलाइन में ओलंपिक गेम्स 2024 की कवरेज के लिए टेलीविजन, रेडियो और अन्य मीडिया को निर्देश जारी किया गया है। अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति के मुताबिक टीवी चैनल के लिए एक दिन में ओलंपिक गेम्स की अधिकतम छः मिनट का ही वो कंटेंट उपयोग कर सकते हैं। ओलंपिक गेम्स में समाचार चैनल एक दिन में तीन न्यूज़ प्रोग्राम से ज़्यादा नहीं प्रसारित कर सकते हैं। टीवी चैनल किसी भी न्यूज़ प्रोग्राम में दो मिनट से ज़्यादा ओलंपिक गेम्स के कंटेंट का उपयोग नहीं कर सकता। न्यूज़ प्रोग्राम और ओलंपिक कंटेंट के प्रसारण के बीच कम से कम तीन घंटे का अंतराल होना चाहिए। न्यूज़ प्रोग्राम में व्यक्तिगत प्रतिस्पर्धाओं के लिए ओलंपिक कंटेंट को कम से कम पंद्रह सेकंड ही उपयोग किया जा सकेगा। और अब बात करते हैं यूरो कप की, जहां आज से क्वार्टर फाइनल मुकाबले खेले जाएँगे। आज पहले मैच में स्पेन और जर्मनी की टीमें आमने सामने होंगी। ग्रुप दौर में शानदार प्रदर्शन के बाद जर्मनी की टीम नॉकआउट दौर में डेनमार्क को हराकर क्वार्टर फाइनल में पहुँची है। वहीं स्पेन ने अंतिम सोलह में जॉर्जिया पर जीत के साथ अंतिम आठ में अपनी जगह पक्की करने में सफल रही। आज खेले जाने वाले मैच में दोनों टीमों की कोशिश जीत के साथ सेमीफाइनल में पहुँचने के इरादे से मैदान पर उतरने की है। वहीं यूरो कप में ही खेले जाने वाले एक अन्य मैच में पुर्तगाल का सामना फ्रांस से होगा। मौजूदा सीजन में दोनों टीमों का सफर शानदार रहा है। अंतिम 16 में खेले गए कड़े मुकाबले के बीच पुर्तगाल की टीम स्लोवेनिया को पेनल्टी शूटआउट में हरा कर आ रही है। वहीं फ्रांस की टीम को भी नॉकआउट दौर में कड़े मैच से गुजरना पड़ा। हालाँकि आज होने वाले मैच में दोनों टीमों के बीच एक रोमांचक मुकाबले की उम्मीद की जा रही है। तो फिलहाल के लिए इस बुलेटिन में बस इतना ही, लेकिन देश और दुनिया की तमाम खबरों के लिए आप देखते रहिए DD News. मुझे दीजिए अनुमति। नमस्कार।